हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल studydialogues में। आज की इस वीडियो हम में हम mains का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि इंडिया-UAE रिलेशन है वो हम डिस्कस करेंगे। हम ये टॉपिक लेकर आए हैं क्यों? क्योंकि ये टॉपिक बहुत दिनों से न्यूज़ में बना हुआ है। तो ऐसे ही जो टॉपिक होते हैं वो हमारे एग्ज़ाम के लिए, खास करके mains के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ठीक है, तो अगर आप हमारी इस सीरीज़ को फॉलो करेंगे तो आपको अपने mains लिखने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और चाहे आप कोई भी पेपर की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, चाहे वो आईएएस की हो या पीसीएस की हो, किसी भी पीसीएस की, जैसे BPSC हो गया, UPSC हो गया, है ना, MPPSC हो गया, तो आपको इनमें बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। हम ऐसे ही टॉपिक्स लेकर आते हैं जो mains के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ये जो सेशन है बहुत ज़्यादा इंटरेक्टिव रहने वाला है, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, बीच में स्किप बिल्कुल ना करें। तो चलिए शुरू करते हैं। चलो, अब यह है इंडिया-UAE रिलेशन, इंडिया और संयुक्त अरब अमीरात के जो हमारे संबंध हैं उनकी हम बात कर रहे हैं। तो अभी फ़िलहाल में क्या हुआ है, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी हैं ये यूएई की विज़िट पर गए हैं दो दिन के लिए। अब क्यों गए हैं? क्योंकि वहाँ पर हिंदू टेम्पल का अबू धाबी में इनको इनॉग्रेशन करना है। ठीक है, अब पीएम मोदी जी गए हैं तो ये टॉपिक हुआ ना इम्पोर्टेंट, तो हम इसी को डिस्कस करेंगे। चलिए देख लेते हैं। अब देखो, पीएम मोदी की जो विज़िट है वो फरवरी 2024 अभी का जो महीना है उसमें हो रही है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वहाँ पर क्या है, एक टेंपल है जो कि बोचा संत स्वामी श्री अख्तर पुरुषोत्तम स्वामी नारायण संस्थान ने बनाया है अबू धाबी में। ये न्यूज़ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपकी प्री में भी आ सकता है ऐसे क्वेश्चन बनके कि अभी हमारे देश के जो प्रधानमंत्री जी थे वो यूएई में कहाँ गए थे और किस चीज़ के लिए गए थे। ठीक है, तो ये इसको आप नोट नोट करते हुए चलिए अपनी कॉपी में। चलो अब देखो, अब यहाँ पर हम ये देख लेते हैं कि इंडिया और यूएई है कहाँ पर। ये हमारा प्यारा देश है भारत, ये इंडिया हो गया। यहाँ से हम लोग आ, ये देखो इधर की तरफ अगर जाएंगे तो यहाँ पर ये है यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। अब इसकी जो कैपिटल है वो है अबू धाबी। ठीक है, वो है अबू धाबी। और यहाँ पे है बीच में है अरब सागर। अरब सागर से होते हुए यहाँ की तरफ जाएंगे तो ये कंट्री पड़ेगा। अब इन दोनों देशों के जो संबंध है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। चलिए अब देखो, अब यहाँ देख लेते हैं, यहाँ देखते हैं कि ये जो अभी हमने देखा है ये यूनाइटेड अरब एमिरेट, इसकी बाउंड्री कहाँ कहाँ टच होती है। पहली बात तो सऊदी अरेबिया से टच होती है। देखो इधर की ये जो सारी बाउंड्री है ये ये सऊदी अरब से टच हो रही है। इधर वाली है ये ओमान है, ये ओमान से टच हो रही है। ठीक, यहाँ पर ओमान से टच हो रही है। अब ये है कतर, कतर से भी टच हो रही है, ये कतर एक, एक देश है। और ये है पर्शियन गल्फ, तो पर्शियन गल्फ से यहाँ पर टच हो रही है ये इधर की तरफ। ठीक, अब इधर की तरफ है, यहाँ पर ये है गल्फ ऑफ ओमान, एक ये यहाँ पर टच हो रही है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन यहाँ ये बनता है कि पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान के बीच में कौन सी स्ट्रेट आती है, कौन सी स्ट्रेट, स्ट्रेट मतलब हिंदी में बोलते हैं जल डमरू मध्य कौन सा आता है, तो वह है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज। ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, ठीक है। अब देखो हमारे चैनल पर एमसीक्यू की अगर बात करें तो पूरी सीरीज़ चल रही है, जीएस की है और पॉलिटी की है। इनकी ये जो सीरीज़ है ये पूरी सीरीज़ है, आप जाकर देखेंगे तो बहुत सारी वीडियोस बना रखी हैं, आप उनसे पूरी प्रैक्टिस कर सकते हैं। और उनमें एक ख़ास बात यह है कि आपको यहाँ पर कोई भी बुक या इंटरनेट में आंसर खोलकर देखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। ये पूरी आपकी प्रिपरेशन अच्छे से करवा सकते हैं। चलिए, हमने अपने चैनल पर ट्रिक्स की वीडियोज़ भी बना रखी हैं और हमारी मंथली मैगज़ीन में जो करंट अफेयर हैं उसकी वीडियोज़ भी हैं, आप जाइए उनको देखिए और अपने करंट अफेयर को आप अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। और ईयरली अगर बात करें तो ईयरली करंट अफेयर 2023 का भी हमने बना रखा है, दो वीडियोस में है ये, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए है, ठीक है। और अगर हम देखें तो स्पोर्ट्स की पिछले साल की, पिछले साल की, अ, स्पोर्ट्स की जो करंट अफेयर है स्पेशली इसका हमने ये भी बना रखा है। अच्छा, और हमारी कम्युनिटी में अगर आप चैनल पर जाकर विज़िट करेंगे तो कम्युनिटी पर भी हम लोग क्वेश्चंस देते हैं, आप वहाँ से भी अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो हमारे चैनल में जाइए, विज़िट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए अब आगे देख लेते हैं। आगे है इंडिया और यूएई की जो संबंध हैं, जो उनके रिलेशन है, डिप्लोमेटिक रिलेशंस, वो 1972 में शुरुआत हुई थी। पहली बात ये हुई कि शुरुआत कब से हुई, 1972 से हुई, राजनीतिक संबंधों की शुरुआत हुई, ठीक है। अब उनको जो ग्रेट पुश मिला, पुश मतलब है कि यहाँ पर जो इनके जो रिलेशंस हैं उनमें जो तेज़ी आई वो 2015 से आई। 2015 से आई, कब आई? जब हमारे देश के जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं वो संयुक्त अरब अमीरात की यात्रा पर गए, तभी से हमारे रिलेशन बहुत तेज़ हो गए, ठीक है। अब इसी के चलते 2017 में हमने, मतलब इंडिया ने रिपब्लिक डे के सेलिब्रेशन, मतलब गणतंत्र दिवस समारोह में अबू धाबी के जो, अ, संयुक्त यूएई के जो प्रिंस हैं उनको यहाँ पर हमने चीफ गेस्ट के रूप में इनविटेशन दिया, ठीक है। तो अब यहाँ से फ्रेंडली रिलेशन हमारे बनने बहुत अच्छे शुरू हो गए। अब क्या हुआ कि जो 10वीं वाइब्रेंट गुजरात समिट हुई उसमें भी हमने यूएई के प्रेसिडेंट को चीफ गेस्ट के रूप में निमंत्रण दिया, ठीक है।
चलिए, अब ये तो हुई कि हमारे संबंध अच्छे हैं। अब देखते हैं कि किन किन आयामों में, किन किन डायमेंशंस में हमारे संबंध जो हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तो पहला है यहाँ पे इकोनॉमिक रिलेशन अगर देखें, मतलब अगर आर्थिक संबंध हम देखें तो देखिए इसमें पहला पॉइंट है कि हमारे यूएई और इंडिया इन दोनों के बीच में जो बाईलैटरल ट्रेड मतलब द्विपक्षीय व्यापार जो है वो 85 बिलियन डॉलर का है, ठीक है। इनका ट्रेड यहाँ से हमारे यहाँ और हमारा ट्रेड यहाँ से जो व्यापार होता है वो टोटल पिचासी बिलियन डॉलर का होता है। तो ये अमाउंट काफ़ी अच्छा है, ठीक है। अब यूएई जो है वो इंडिया का इंडिया का, ठीक है, इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है, मतलब तीसरे नंबर पर इंडिया का व्यापार यूएई से होता है। तो यूएई हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हुआ ट्रेड के मामले में, ठीक है। और यूएई जो है इंडिया का सेकंड नंबर पर एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन है। एक्सपोर्ट का मतलब है निर्यात। अगर देखें तो इंडिया से जो यहाँ से जो माल जाता है, जो निर्यात जाता है, तो यूएई ऐसी कंट्री है कि वो सेकंड नंबर पर आती है निर्यात के मामले में इंडिया की तरफ से अगर देखा जाए तो, ठीक है। और यूएई जो है वो नौवां लार्जेस्ट इन्वेस्टर है, मतलब निवेशक है। यूएई की जो यहाँ से जो निवेश आता है इंडिया में तो वो नौवें नंबर पर आता है, तो हुआ ना ये बड़ा नंबर, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट ये है कि दोनों कंट्रीज़ ने सेपा साइन कर रखा है। सेपा का मतलब क्या है? Comprehensive comprehensive economic partnership agreement. ये भी एक एग्रीमेंट है, समझौता है। किस चीज़ के लिए है? इकोनॉमिक पार्टनरशिप को लेकर, मतलब कि आर्थिक, ये आर्थिक पार्टनरशिप को लेकर है कि हम अपने व्यापार को और ज़्यादा बढ़ाएंगे, ये ऐसा एग्रीमेंट है। इसमें क्या होता है, टैक्स की छूट दी जा दी जाती है जिससे कि दोनों की तरफ से ट्रेड और बढ़ सके। तो इस सेपा के एग्रीमेंट को करके हमने अपना लक्ष्य बनाया है कि पाँच सालों के अंदर अंदर ट्रेड को कितना लेकर आएंगे, 115 बिलियन डॉलर तक लेकर आएंगे, ठीक है। जो अभी हमने पढ़ा था पीछे वो कितना था, वो था पिचासी, तो पिचासी से 115 हम कर लेंगे, ठीक है। चलो अगला पॉइंट ये है, अगला पॉइंट है कि बहुत सारी इंडियन कंपनीज ऐसी हैं जिन्होंने कि निवेश कर रखा है कहाँ पर, tourism, hospitality, catering, health retail, education sector UAE की कंट्री में, मतलब पर्यटन में कर रखा है, अतिथि, खान पान, स्वास्थ्य, खुदरा और शिक्षा के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रखा है, ठीक है। तो ये इंडिया की तरफ से कदम हो गया। अब देखो अगला पॉइंट है कि रूपे कार्ड, रूपे कार्ड है ये जो रुपे कार्ड है अब ये 2019 से यूएई में एक्सेप्ट करा जाता है। तो अभी क्या हुआ कि ये एक बहुत बड़ी सुविधा है, ठीक है, ये एक बहुत बड़ी ऐसी सुविधा है कि जहाँ पर कि क्या होता है कि आ, जो लेन देन है, रुपये का लेन देन है, तो वो रुपे कार्ड में हो जाता है, यहाँ पर ये इसको स्वीकार किया जाता है, ठीक है। तो ये भी व्यापार बढ़ाने के लिए कदम हो गया। अब देखो नेक्स्ट पॉइंट है कि रुपीज़, रुपीज़ क्या है, हमारे भारत की करेंसी है, है ना। तो रुपीज़ को भी यूएई के जो एयरपोर्ट हैं, एयरपोर्ट मतलब हवाई अड्डे, ठीक है, संयुक्त अरब अमीरात के जो हवाई अड्डे हैं उन पर रुपीज़ को जुलाई 2023 से स्वीकार किया जा रहा है। तो ये भी आर्थिक सुधारों के लिए एक कदम है, ठीक है। अब अगला पॉइंट देख लेते हैं। देखिए अगला पॉइंट है L C S S, local currency settlement system. अब इसके नाम से ही पता चल रहा है कि ऐसा सेटलमेंट सिस्टम जो कि लोकल करेंसी में किया जाए। अब इंडिया और यूएई की बात हो रही है, है ना, भारत और संयुक्त अरब अमीरात की भारत बात हो रही है, तो इन दोनों में जो भी ट्रांजैक्शन होगा, मतलब जो लेन देन की जो बात होगी, वो इन दोनों की जो लोकल करेंसी है, जैसे कि इंडिया की है रुपीज़ और यूएई की है दिरहम, ठीक है। तो जो हमारे जो ट्रेड होगा वो हम इनमें भुगतान कर देंगे। दिरहम या यूएई को करना होगा तो वो दिरहम में कर देगा और इंडिया को करना होगा तो वो रुपीज़ में कर देगा। मतलब यहाँ पर जो डॉलर है, डॉलर की डिपेंडेंसी हट रही है, ठीक है। अब ये जो है ये इम्पोर्टेंट है, आप इसको नोट कर लीजिए। आंसर लिखने के लिए अगर आप ऐसे पॉइंट्स को मेंशन करेंगे ना तो आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है एल सी एस एस। अगर आपने ये ऐसे पॉइंट करे ना तो एग्जामिनर बहुत खुश हो जाएगा और आपको दूसरे बच्चों से अच्छे मार्क्स देगा, बहुत सारे अच्छे मार्क्स देगा, ठीक है। चलिए ये जितने भी मैं पॉइंट्स बता रही हूँ ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको नोट करते हुए चलिए। चलिए अब है एनर्जी सिक्योरिटी कॉपरेशन। अभी हमने ऊपर कौन सा पढ़ा था, आर्थिक पढ़े थे। अब हम पढ़ रहे हैं एनर्जी सिक्योरिटी की कौन कौन सी कॉपरेशन है इंडिया और यूएई के बीच में। तो पहला तो ये है कि यहाँ पर दोनों देशों ने एक एग्रीमेंट साइन करा है, किस चीज़ को लेकर, Indian strategic petroleum reserve limited और अबू धाबी की है नेशनल ऑयल कंपनी। दोनों ने मिलकर एग्रीमेंट साइन करा है कि भारत के मंगलूर में क्या बनाएंगे, strategic crude oil storage facility बनाएंगे और इसके लिए 400 मिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट करेंगे, ठीक है।
अब देखो, ये strategic crude oil storage facility होती क्या है? क्रूड ऑयल क्या होता है? क्रूड ऑयल होता है कच्चा तेल, ठीक है, जो हम पेट्रोल उसमें फैक्ट्रीज वगैरह में यूज़ करते हैं। तो हमारे इंडिया में मंगलूर में एक बहुत बड़ी स्टोरेज बनाई जाएगी जिसमें कि इस कच्चे तेल को स्टोर करके रखा जाएगा। अब इसकी ज़रूरत क्या है? इसकी ज़रूरत ये है कि मानो कभी भी कोई भी इमरजेंसी है, है ना, जिसमें कि हमें कच्चा तेल और दूसरे देशों से नहीं मिल पाता, मानो कोई वॉर है या फिर कोई सप्लाई कम है या कुछ भी है, तो उस दौरान हमारे देश में एनर्जी की रिक्वायरमेंट के लिए कोई प्रॉब्लम ना हो, है ना, हमारी आर्थिक गतिविधियाँ, हमारी जो इकोनॉमी है वो चलती रहे, तो उस दौरान ये तेल, कच्चा तेल जो है, पेट्रोल जो है, वो हमारे काम आ जाए, इसलिए स्टोरेज बनाए जाते हैं, हर देश में बनाए जाते हैं, तो ये इंडिया में भी बनाए जा रहे हैं। तो यहाँ पे इंडिया की सहायता कौन कर रहा है? वो कर रहा है यूएई, संयुक्त अरब अमीरात कर रहा है, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कहाँ बनाया जा रहा है, मैंगलोर में, ठीक है। अब अगला पॉइंट देख लेते हैं। अब है कल्चरल रिलेशन के बारे में देख लेते हैं। कल्चरल रिलेशन में देखो, इंडिया के मतलब तीन पॉइंट तीन जो मिलियंस इंडियंस हैं वो यूएई में रहते हैं। पहली बात तो ये हो गई, यहाँ पर क्या है, भारतीय प्रवासी रहते हैं। अब जब सीधी सी बात है कि अगर हमारे इंडियंस यूएई में रहेंगे, है ना, तो क्या होगा कि वो अपने कल्चर को वहीं पर फॉलो करेंगे, अपने ट्रेडिशन को वहीं पर फॉलो करेंगे। कैसे करेंगे कि इंडिया में मनाए जाने वाले त्यौहार वो वहाँ पर मनाएंगे, सीधी सी बात है। तो वहाँ के जो लोग होंगे वो हमारे कल्चर से रूबरू हो जाएंगे, है ना। तो बस यही है कि हमारा कल्चर जो है उन लोगों को वो जानते हैं कि हमारा कल्चर क्या है, वो फैमिलियर हैं हमारे कल्चर से। ये बहुत बड़ी बात है। क्यों? क्योंकि 3.3 मिलियन इंडियंस वहाँ रहते हैं, ठीक है। अब देखो, अब इंडिया का ही सिनेमा, टीवी, रेडियो चैनल ये जो है यूएई में इजीली अवेलेबल है और उनके बहुत सारे वहाँ पे दर्शक भी हैं, व्यूवर्स भी हैं बहुत सारे। ऐसा नहीं है कि सिर्फ अवेलेबल है, नहीं, उनके व्यूवर्स भी बहुत अच्छे हैं, अच्छी संख्या में वहाँ पे दर्शक हैं। चलिए अब अगला पॉइंट देख लेते हैं। अब है अमीराती कम्युनिटी जो है, अमीराती जो कम्युनिटी है वो हमारे देश का जो international day of yoga event है उसमें बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट करती है, भाग लेती है, ठीक है। अमीराई समुदाय जो है, जो वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है ना, उसमें ये लोग बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट करते हैं। तो अभी हमने देख लिया इनके सारे कल्चरल रिलेशन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ये mains के लिए आप नोट करते जाइए साथ के साथ। चलिए अब देखते हैं स्ट्रेटेजिक रीजनल एंगेजमेंट, ये है रणनीतिक क्षेत्रीय सहभागिता। ये क्या है? रणनीतिक, रणनीतिक क्षेत्रीय क्षेत्रीय सहभागिता, ठीक है, सहभागिता। अब इसके बारे में पढ़ेंगे। अब देखो इसका मतलब क्या हुआ कि दोनों देश, दोनों देश मतलब इंडिया भी और यूएई भी, इंडिया और यूएई दोनों ऐसे क्षेत्रीय जो सहभागिता है ना, रणनीतिक क्षेत्रीय सहभागिता, वो दोनों के यहाँ पे पार्टिसिपेंट हैं। जैसे कि है आई टू, ओ सॉरी, ये है आई टू you to. देखो आई टू you to का मतलब क्या है, आई से हो गया इंडिया, ठीक है, और टू से क्या हो गया, यहाँ पे है दूसरा आई है इजराइल, ठीक है। ऐसे ही यू से पहला यू हो गया यूएई और दूसरा हो गया यूएसए। तो ये चारों देश, चारों देश क्या है यहाँ पर, ये एक ही ग्रुपिंग के पार्टनर्स हैं, ठीक है। यहाँ पर तो इंडिया भी है और यूएई भी है। तो यूएई और इंडिया किसमें आ गए, आई टू you to में आ गए। तो ये याद कर लेना, ये क्वेश्चन में से पूछ लिया जाता है कि आई टू you to में कौन कौन से देश हैं। चलो अब आगे देख लेते हैं। अब, अब देखो एक चीज़ यहाँ पर यह है कि India Middle East Europe economic corridor I MEC I M E C infrastructure, ये एक प्रोजेक्ट है जिसमें कि यूएई अभी जो जी ट्वेंटी समिट हुई थी ना, उसमें इसने ये पार्टनर बन गया है। अब देखो अब ये है क्या, भारत मध्य पूर्व यूरोपीय आर्थिक गलियारा, इसको मैप में देख लेते हैं हम लोग, ठीक है। ये देखो इसको मैप में देखते हैं, ये देखो ये है इंडिया, ये है इंडिया यहाँ पे, अब ये है मिडिल ईस्ट, ठीक। अब उस मिडिल ईस्ट में यूएई जो है वो अभी इसका पार्टनर बन गया है, कब, जब जी ट्वेंटी समिट हुई थी। अब यहाँ से इंडिया यूएई ये दोनों के दोनों मिलकर काम करेंगे। यहाँ पर मिडिल ईस्ट को क्रॉस करते हुए कहाँ जाएगा, यहाँ पर यह है यूरोप, यहाँ पर यूरोप की तरफ जाएगा। तो भारत से यूरोप में जाने का ये एक रास्ता है। अब ये है क्या, अब ये देखो ये जो चाइना है ना, चाइना का वन रोड और वन बेल्ट इनिशिएटिव, ठीक है, ये उसके लिए एक जवाब है। क्यों? क्योंकि चाइना हर जगह अपना ये वाला प्रोजेक्ट लेकर जा रहा है। वन, वो sorry, one belt, one belt one road initiative है ये, ठीक है। क्या है, वन बेल्ट, पहले बेल्ट आता है फिर रोड आता है, तो one belt one road initiative है। तो इसका जवाब इंडिया ने इस चीज़ से दिया है, India Middle East Europe economic corridor से। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसकी फुल फॉर्म याद कर लेना, ठीक है।
चलो अब अगला देखते हैं, अगला पॉइंट क्या है। अगला पॉइंट ये है कि जो हमारी एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर थी सुषमा स्वराज जी, स्वर्गीय श्रीमती सुषमा स्वराज जी, अब उनको आई ओ आई सी ने अपने यहाँ पर एक गेस्ट के रूप में बुलाया था। अब वो बुलाया था, लेकिन बहुत सारी इस्लामिक कंट्रीज़ जो थी वो यहाँ पर अपोज कर रही थी इनके इनविटेशन का। क्यों? क्योंकि इसमें क्या होता है कि यहाँ पर सिर्फ मुस्लिम कंट्रीज़ को बुलाया जाता है मोस्टली, और यहाँ पर इंडिया तो मुस्लिम कंट्री है नहीं, तो यहाँ पर इंडिया को बुलाया गया। तो इस चीज़ का अपोजिशन किसने करा था? पाकिस्तान ने करा था। तो हम ये देख सकते हैं यहाँ से कि हमारे और यूएई, या हम कहें कि मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ के जो संबंध हैं वो काफ़ी अच्छे हैं, ठीक है। अब देखो संबंध तो बहुत अच्छे हमने पढ़ लिए, लेकिन कुछ चुनौतियाँ भी हैं। इसमें पहली चुनौती है non tariff barrier. Non tariff barrier का मतलब होता है, अब देखो बैरियर जो है ना वो दो तरह से हो सकते हैं। एक होता है कि टैरिफ लगा के कर दिया जाए। टैरिफ का मतलब क्या हुआ कि टैक्स लगाकर हमारे व्यापार को रोक दिया जाए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर है नॉन टैरिफ की बात हो रही है कि टैक्स नहीं लगाया, यहाँ पर कुछ और ही बात है, और फिर हमारा जो एक्सपोर्ट है वो कम हो रहा है। एक्सपोर्ट मतलब निर्यात कम हो रहा है, ठीक है। अब वो नॉन टैरिफ है क्या, ये देखो वो है सैनिटरी और phyto sanitary measures, phi sanitary phyto sanitary measures, और दूसरा है हलाल सर्टिफिकेट। अब सैनिटरी फाइटो सैनिटरी में क्या होता है कि जैसे मानो हमारे इंडिया है, इंडिया ने मानो कुछ यहाँ पे एक्सपोर्ट करा यूएई में, जैसे कोई फल करा, सब्जी करा, तो अगर इसमें कोई भी कोई भी कीड़ा है या सड़ान है, ठीक है, अगर उन फलों में अगर ये चीज़ आ रही है तो यहाँ से जो पूरी लॉट है ना ये वापस कर दी जाएगी। तो ऐसे जो सख्त सख्त जो जो रेगुलेशंस बना रखे हैं उनके लिए यहाँ पर ये थोड़ी बाधा आ जाती है कि हमारा एक्सपोर्ट जो है वो अफेक्ट हो जाता है। दूसरा होता है हलाल सर्टिफिकेट। अब हलाल सर्टिफिकेट में क्या दे रखा है कि ये लोग ये बोलते हैं कि आपके यहाँ से जो भी फूड आएगा, चाहे वो प्रोसेस हो, चाहे कैसा भी हो, मीट हो, कुछ भी हो, तो वो जो आ, मुस्लिम कंट्रीज़ के जो लॉ है ना उनको फॉलो करते हुए ही बनाया गया हो। तो अब ये बहुत बड़ी बात है कि हमारे यहाँ इतनी सारी कंपनीज़ हैं, अब ये रूल को तो फॉलो करना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि कंपनीज ऐसा नहीं है ना कि सिर्फ मुस्लिम कंट्रीज़ के जो रूल्स रेगुलेशंस हैं उनको फॉलो करके अपने यहाँ पर कोई फूड बनाए, तो एक रुकावट ये आ जाती है हमारे यहाँ पर एक्सपोर्ट में, ठीक है। अब थर्ड पॉइंट है चाइना का जो इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस है यूएई में, ठीक है, अब वो किस चीज़ से है, वो है चाइना की चेक बुक डिप्लोमेसी। चाइना की जो चेक बुक डिप्लोमेसी है उसमें क्या होता है कि चाइना बहुत ही कम ज़्यादा ब्याज पर, मतलब बहुत कम इंटरेस्ट पर क्या करता है, लोन दे देता है। अब इतने कम इंटरेस्ट पर अगर लोन देगा तो कोई भी कंट्री लोन ले लेगी। अब लोन अगर ले लेगी तो क्या होगा, उसका प्रभाव बहुत ज़्यादा हो जाएगा चाइना का, और जो भारत के जो आर्थिक प्रभाव हैं वो फीके पड़ जाएंगे उसके सामने। तो एक चैलेंज ये है हमारा।
आगे चलते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है, एक है कफाला सिस्टम। यूएई में कफाला सिस्टम होता है, जिसमें कि क्या होता है कि वहाँ के जो एम्प्लॉयर्स हैं ना, उनको ऐसी पावर्स दे रखी हैं वहाँ की गवर्नमेंट ने, यूएई की गवर्नमेंट ने, ठीक है। यूएई की गवर्नमेंट ने क्या कर रखा है कि वहाँ के जो एम्प्लॉयर्स हैं, मतलब काम देने वाले जो लोग हैं, उनको ऐसे अधिकार दे रखे हैं वहाँ के जो ओनर्स हैं, कंपनी जो मालिक हैं, कि इंडिया से जाने वाले जो माइग्रेंट्स हैं, है ना, प्रवासी जो हैं, वो वहाँ पर काम करेंगे तो उनकी शर्तों पर करेंगे। और इसमें क्या होता है, इस सिस्टम में है क्या, इस सिस्टम में ये है कि ऐसा एक कॉन्ट्रैक्ट होता है कि मानो कुछ समय के लिए कॉन्ट्रैक्ट हुआ, पाँच साल, दो साल, छः साल, तो उस कॉन्ट्रैक्ट में उनसे जितना मर्जी काम कराया जाए एक स्लेव की तरह। और धीरे धीरे करके क्या होता है कि ये जो यहाँ पे के ओनर्स मालिक होते हैं ना, इनके जो पासपोर्ट होते हैं वो छीन लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये लोग क्या हो जाते हैं, एक स्लेव बनकर रह जाते हैं, मतलब दास बनकर रह जाते हैं। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और ये एक ह्यूमन राइट का बहुत बड़ा चिंता का विषय है कि यहाँ पर मानव अधिकारों का उल्लंघन होता है। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। चलो अगला पॉइंट देख लेते हैं। अगला पॉइंट ये है कि जो यूएई जो है वो पाकिस्तान को फाइनेंशियल सपोर्ट करता है। फाइनेंशियल सपोर्ट मतलब वित्तीय सहायता देता है। अब पाकिस्तान क्या करता है कि पाकिस्तान इस पैसे का मिसयूज़ करता है और अपने यहाँ पर टेररिज्म मतलब आतंकवाद को बढ़ावा देता है, जो कि इंडिया के खिलाफ होता है। तो ये एक बहुत चिंता का विषय है। तो अभी हमने क्या देखे, चैलेंजेस देख लिए, इन दोनों की फ्रेंडशिप कितनी मजबूत है हमने ये देख ली, ठीक है। अब यहाँ पर चैलेंजेस फिर भी चलो ऐसा है कि भविष्य में सॉल्व हो जाएंगे धीरे धीरे, है ना। तो अब अगर देखा जाए कि फ्रेंडशिप में से, फ़ायदे में से और नुकसान में से फ़ायदे हमारे ज़्यादा हैं, तो इसीलिए हम यहाँ क्या कहेंगे कि हमारे जो रिलेशन है वो मजबूत है। और इंडिया और यूएई दोनों ही एक साथ असाधारण राजनीतिक साझेदारी के साथ आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा कंक्लूज़न आ जाएगा। और ये एक दुनिया के सामने एक ऐसा मॉडल पेश कर रहे हैं जिसमें कि दोनों का ही भविष्य सुदृढ़ होना तय है। तो ये है इसका कंक्लूज़न। ऐसे ही कंक्लूज़न आपको एग्ज़ाम में भी लिख कर आने होते हैं जिसमें कि एक पॉजिटिव झलक दिखती है, ठीक है। चलिए, तो ये था हमारा टॉपिक, तो ये ख़त्म होता है यहाँ कर यहाँ पर। तो अगर आपको इसमें कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट करके बताइए। हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी लर्निंग।